बच्चों, हम mathematical method के Maxima Minima वाले चैप्टर में चल रहे थे और इसके अंदर जो हम कर रहे थे Maxima Minima की लास्ट एक्सरसाइज है और लास्ट एक्सरसाइज के अंदर भी लास्ट मेथड है Lagrange method of undetermined multipliers. देखिए मेथड नाम से आता है वहाँ पर कि क्वेश्चन को तुम्हें सोल्व करना है इसी मेथड से। तो इसमें होता क्या है लैग्रांजे में, लैग्रांजे ने केवल स्टेशनरी पॉइंट ढूँढने के लिए बस एक मेथड दिया है और तो कोई ज्यादा फायदा है नहीं इसका। तो स्टेशनरी पॉइंट कैसे बनाया जाता है वो ध्यान सुनना। इसने कहा है कि मान लीजिए कोई फंक्शन दी गई है जिसे तुम्हें मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है और साथ में एक कंडीशन दी होगी। फिलहाल तो मैंने एक कंडीशन भी लिखा है मेथड, लेकिन कंडीशन ज्यादा भी हो सकती है, दो कंडीशन दी जाए, मतलब क्या है इसका, कोई फंक्शन दी जाएगी, कहा जाएगा बताइए किस पॉइंट पर मैक्सिमम है या किस पॉइंट पर मिनिमम है, लेकिन साथ में ये कहा जाएगा कि पॉइंट वो इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई करना चाहिए। तो जो कंडीशन दी होंगी वो एक भी हो सकती है, ज्यादा भी हो सकती है। फिलहाल तो मैंने एक कंडीशन लिखी है फाई एक्स वाई जेड, ये कंडीशन है। तो रूल क्या है इसका स्टेशनरी पॉइंट निकालने का, कि तुम्हें एक इक्वेशन बनानी पड़ेगी जिसे बोलते हैं लैग्रांज इक्वेशन। वो कैसे बनानी है, जो तुम्हें फंक्शन रखे है जिसको तुम्हें मैक्सिमम या मिनिमम चेक करना उसे लेना है, प्लस यहाँ पर एक लैम्डा डालना है और यहाँ पर वो कंडीशन डालनी है जो तुम्हें रखी है फाई। अगर यहाँ पर दो कंडीशन दी गई होंगी तो जैसे हमने लैम्डा फाई डाला तो इसे लैम्डा वन फाई डाल लिख लेना और अगली कंडीशन को लिख लेना प्लस लैम्डा टू और दूसरी कंडीशन दे रखी होगी वो। तो जैसे मैंने लैम्डा के साथ में यहाँ एक कंडीशन लिखी है, जितनी कंडीशन रखी हो उतनी ही कंडीशन बढ़ा लेना, तरीका सबका एक ही है। फिर तुम्हें क्या करना है, जो नई फंक्शन बनेगी इसका पार्शियली करना है एक्स के, पार्शियली वाई के, पार्शियली जेड के, और सबको जीरो के इक्वल रखकर इक्वेशन बन जाएँगी। उन्हें सोल्व कर लीजिए तो उन्हें सोल्व करके एक्स वाई जेड की वैल्यू मिल जाएगी, वो ही तुम्हारा स्टेशनरी पॉइंट होगा। ठीक है, तो बस ये मेथड स्टेशनरी पॉइंट निकालने काम आता है और कुछ नहीं होता इससे जो है। ठीक है, तो अब हम क्वेश्चन करेंगे और उसका क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे कि हाँ कि कैसा स्टेशनरी पॉइंट निकालते हैं। तो मैं एक उनमें क्वेश्चन करके दिखाता हूँ। देखो बच्चों, ये किताब का हमने क्वेश्चन लिया, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, find the maximum value of इतने, इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है। ये फंक्शन है हमारी और साथ में कंडीशन दी है कि भाई जो तुम एक्स वाई जेड की वैल्यू बताओगे जिन पॉइंटों पर ये फंक्शन मैक्सिमम होगी वो पॉइंट ऐसे होने चाहिए, उनका सम करें तो वो कितना आना चाहिए ए। तो मतलब जो स्टेशनरी पॉइंट है तुम्हारा वो इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई करता हो। तो ऐसे स्टेशनरी पॉइंट पर तुम्हें चेक करना है फंक्शन मैक्सिमम है या मिनिमम है। ठीक, तो यहाँ पर करना क्या है, जैसे कि तुम्हारी ये फंक्शन है, ये तो तुम्हारी सही यू मान लेना है, यू मान लिया कुछ और मान लिया कोई दिक्कत नहीं उसे, तो बस एक मिनट इसका वर्किंग रूल समझ लीजिए, बड़ा आसान है। U इक्वल टू मान लीजिए कितना है, x की पावर m, y की पावर n और z की पावर कितना है p। ये फंक्शन है जिसे तुम्हें मैक्सिमाइज करना है और कंडीशन क्या दी गई है, वो दी गई है x plus y plus z equal to a।
ठीक, तो ये हमारी फंक्शन है, ये हमारी कंडीशन है। फिर बता देता हूं एक बार, उसने कहा है कि u को मैक्सिमाइज करिए, किस पॉइंट पर मैक्सिमाइज होगी, लेकिन शर्त है वो पॉइंट ऐसा होना चाहिए जो इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई करता हो। कहने का मतलब उस पॉइंट पर x y z की वैल्यू का सम a आना चाहिए, ये शर्त लगा दी गई है। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं हमें, तो करना कैसे कैसे है वो बता रहा हूं मैं। सबसे पहले बनाएंगे हम लैग्रांजे इक्वेशन। लैग्रांजे इक्वेशन कैसे बनानी है, जो फंक्शन है उसे लिख लो, x की पावर m, y की पावर n, z की पावर p, प्लस लैम्डा लिखना है, फिर कंडीशन लिख देनी है। कंडीशन में राइट हैंड साइड में यदि कुछ है तो उसे लेफ्ट हैंड साइड में लेके आना है, x plus y plus z और माइनस कितना करना है a। ठीक है, इसको एक नई फंक्शन बना लेना है एफ एक्स, कैपिटल एफ डाल लेना, कुछ भी जो मर्जी है तुम्हारी, ये फंक्शन बना लेना। अब इसमें क्या करना है तुम्हें, इस f को डिफरेंशिएट करना है एक बार तो x के रिस्पेक्ट में, एक बार y के, एक बार z के, उन्हें जीरो के बराबर रखा है, उन इक्वेशन को सोल्व करना है, बस ये मेथड है इसका। तो सबसे पहले हम बनाएंगे यहाँ पर del f over del x, करके दिखाओ डेल एफ डेल एक्स कितना आएगा, m आएगा, x की पावर आएगा m माइनस वन, y की पावर n, z की पावर p। यहां करोगे तो लैम्डा x का हो जाएगा वन, बस। इसी तरह से नहीं, बाकी तो जीरो हो जाएगा ना। अब ऐसे करोगे del f over del y करो, n x की पावर m, y की power n minus one, z की पावर p प्लस लैम्डा, क्योंकि ये हो जाएगा वन, बाकी सब जीरो। इसी तरह से तुम करोगे del f over del z, sorry z करो, p x की पावर m, y की पावर n, z की पावर हो जाएगा p minus one plus lambda, बस ये तो बन गया। अब तुम्हें इन सबको इक्वल टू रखना है जीरो के। Put del f over del x equal to zero, del f over del y equal to zero और del f over del z equal to zero. बनाओ पहले वाली इक्वेशन, m x की power m minus one, y की पावर n, z की पावर p प्लस के लैम्डा इक्वल टू जीरो। दूसरी इक्वेशन n x की पावर m, y की power n minus one, z की power p plus lambda equal to zero. Third वाली इक्वेशन p x की पावर m, y की पावर n, z की power p minus one plus lambda. तो हमारे सामने ये तीन इक्वेशन बन गई हैं। अब इन तीनों को सोल्व करना है और इस तरह सोल्व करना है जिससे कि यहां से पॉइंट बने, हमारा स्टेशनरी पॉइंट आए। अब इनकी भी छोटी सी टेक्निक है, उसे ध्यान रखना। देखिए जैसे ये पहली इक्वेशन है, अगर मैं इसमें x की मल्टीप्लाई कर दूं x की, तो देखो ये फंक्शन बन जाएगी जो हमें फंक्शन रखी थी u।
यहाँ पर वही x की पावर m माइनस वन है ना, तो x की मल्टीप्लाई कर दी मैंने इसमें, तो ये वाली बन जाएगी u, और यहाँ पर लैम्बडा x बन जाएगा, बन जाएगा। सेकंड में करूँगा मैं y से, तो ये वाला तो बन जाएगा u हमारा जो ऊपर दिया हुआ, और यहाँ लैम्बडा y आ जाएगा। इसी तरह से इसमें कर दूँगा z से, उससे क्या होगा, ये तो बन जाएँगे u में, और इन सारों में जब मैं लैम्बडा कॉमन लूँगा तो ये वाली फंक्शन बन जाएगी हमारी, ये सेकंड कंडीशन जो, ठीक है। तो इसी टेक्निक से ही सोल्व होती है सारी सारी, एक ही टेक्निक है ना सोल्व करने की, बस यही। देखो थर्ड में मल्टीप्लाई करते हैं x है, फिर फोर्थ में y से है, फिर फिफ्थ में z से, और ऐड कर दो तो देखो यहाँ क्या आएगा, m, ये बन जाएगा सारा u प्लस n, ये भी u बन जाएगा, और ये सारा भी m o p u बन जाएगा। इनमें सब में लैम्बडा कॉमन जाएगा, तो यहाँ जाएगा x plus y plus z, ये रहा इक्वल टू कितना, जीरो। अब बाईस, चलो एक तो चलना फर्स्ट से देखा तुमने ये वाली वैल्यू तो, और एक देखना सेकंड से, ये जो पूरी वैल्यू यू कितनी हो जाएगी, जो कंडीशन रखी थी उस कंडीशन को देखो, ये देखो ये रही ए थी, तो यहाँ से ए रख दीजिए बस। तो यहाँ पर m plus m plus n plus p बाहर u, और यहाँ जाएगा lambda a equal to zero. यहाँ से लैम्बडा की वैल्यू निकाल लीजिए, तो लैम्बडा की वैल्यू आ जाएगी माइनस के m plus n plus p into u upon a. लेकिन मुझे तो x चाहिए, y चाहिए, z चाहिए, तभी तो पॉइंट बनेगा। तो इन इक्वेशन में वापस आइए थर्ड में, देखिए मैं थर्ड, थर्ड में रख रहा हूं, ध्यान सुनना, यहां से ही हमारा x निकलेगा। बाई जाइए अब थर्ड में, वहाँ से लैम्बडा की वैल्यू बताइए कितनी बैठेगी, वहाँ से बैठेगी माइनस के m x की power m minus one, y की पावर n और z की पावर p, ये तो बैठी, और ये लैम्बडा की वैल्यू ये आई है, तो दोनों को इक्वल रख दो, तो माइनस के m प्लस n प्लस के p इंटू में u upon a equal to आ गया m x की power m minus one, y की पावर n, z की पावर p। अगर तुम थोड़ा सा ध्यान से देखो इस वाले में यदि मैं x के ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये सारा u बन जाएगा, बन नहीं जाएगा, m ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दी x की, तो x की पावर m, y की पावर n, z की पावर p और नीचे आ जाएगा x। लिख दिया मैंने यहाँ, मल्टीप्लाई कर दिया मैंने किसकी, x की, डिनोमिनेटर में भी और न्यूमरेटर में भी, तो ऊपर वाला u बन गया m u अपॉन कितना x, और यहाँ से भी हमारा u कट जाएगा, ए ये कट गया u, ये u बना ना, ये कट गया, तो यहाँ से x निकल ही आएगा। तो बताओ x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस के m, हाँ माइनस ये भी तो चल रहा था, तो माइनस कट जाएगा, है तो माइनस कट जाएगा, तो क्या आ जाएगा m plus n plus p, x की वैल्यू नहीं अपॉन में जाएगा, तो अपॉन में जाएगा, अपॉन में, अपॉन में कितना बैठ जाएगा देखिए, हम्म ए अपॉन।
एक मिनट, हाँ बताओ, A M upon M plus N plus P, ये बैठ गया एक्स। बिल्कुल सेम ऐसे ही तुम्हें, बिल्कुल सेम जैसे तुम्हें थर्ड से करा है, अब के बाद लैम्डा की वैल्यू फोर्थ में भर देना यहाँ पर, तो यहाँ से वाई निकल के आएगा, इसमें भर देना तो इससे जेड निकल आएगा, बस कितना अंतर आएगा वही बता रहा हूं मैं। सिमिलरली बाई फोर्थ से चलो, तो बताओ वाई की वैल्यू क्या जाएगी, इसमें ए एम आया तो उसमें ऊपर देख लो एक बार, तुम देखते भी नहीं, हाँ इस वाले में नमस्ते बी है, कहीं कुछ गलती हो गई क्या, कहीं गलती कर दी हो गई, नहीं है सही तो है, ए एन आ जाएगा यहाँ पे, ए एन अपॉन में क्या आ जाएगा M plus N plus P, और जेड की वैल्यू कितनी जाएगी ए पी अपॉन में कितना आ जाएगा M plus N plus P. बस जी स्टेशनरी पॉइंट बन गया। बताओ स्टेशनरी पॉइंट क्या बना, A M upon M plus N plus P comma Y A N upon M plus N plus P, फिर जेड की value A P upon M plus N plus P. बस इतना है lagrange's method, इससे ही हम ये क्वेश्चन सोल्व करेंगे। केवल ये पॉइंट आया है जिस पर हमें ये पता होगा कि भाई इस पर फंक्शन या तो मैक्सिमम जानी है या मिनिमम, और ये पॉइंट ऐसा भी निकला है जो दी गई कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। अब बताओ दी गई कंडीशन क्या थी कि इन सबको जोड़ो सबको तो ए आना चाहिए, तो तुम जोड़ के देखो, एलसीएम लो, m plus N plus P LCM, तो ऊपर ए बाहर m plus N plus P वो कट जाएगा, ए ही आएगा। तो ये हमने पॉइंट ढूंढ दिया ऐसा, तो बस लैग्रांजे ने यही बात बताई है बस, बाकी तो हम क्वेश्चन अपने हिसाब से करेंगे। अब जो है जो हमने इससे पहला चैप्टर पढ़ा था उसके हिसाब से करेंगे, ठीक है। इतना नोट करिए जल्दी से। देखो बच्चों lagrange's method केवल स्टेशनरी पॉइंट निकालने काम आता है, तो हमने यहाँ पर स्टेशनरी पॉइंट निकाल दिया है, ये रहा स्टेशनरी पॉइंट, और ये स्टेशनरी पॉइंट ऐसा है जिस पर फंक्शन या तो मैक्सिमम होगी या मिनिमम होगी, और साथ में ये कंडीशन जो दी गई थी उसको भी सेटिस्फाई करता है। कंडीशन क्या थी कि भाई पॉइंट ऐसा ढूंढना है कि उसके x coordinate, y coordinate, z coordinate का सम करा जाए तो वो ए आना चाहिए। देखो ऊपर लिखा हुआ था ये रहा पॉइंट, ऐसा ढूंढना जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता हो। तो यदि तुम यहाँ पर एक्स वाई जेड की वैल्यू भरो इस कंडीशन के अंदर तो 100% इसको ऐड करने के बाद वो ए ही बनेगा। तो यहाँ तक तो ये lagrange's method खत्म हो गया। लेकिन उसने तो कहा था कि ये बताओ कि मैक्सिमम है या मिनिमम है ये फंक्शन, तो फिर तुम्हें पहले वाले क्वेश्चनों से के हिसाब से ऐसा करना पड़ेगा जो तुमने पहले चैप्टर सीखे हैं, दो वेरिएबल का मैक्सिमम Minima, एक सीखा था तीन वेरिएबल्स का, उसके अनुसार तुम्हें इस क्वेश्चन को करना पड़ता है। तो मैं उसी क्वेश्चन में अब यहां से जो है वही मेथड लगाने जा रहा हूं, बस इधर ध्यान देना।
मैं एक बार लिख देता हूँ, u बराबर क्या था हमारा, x की पावर m थी, y की पावर n है, z की पावर p थी, और कंडीशन थी हमारी x plus y plus z equal to a। तो मैं इस क्वेश्चन को इस कंडीशन की हेल्प से केवल दो वेरिएबल में चेंज कर सकता हूं। अब तो u depend है x y z पर, तीन वेरिएबल पर, तो मैं इसमें से z को हटा सकता हूं, यहां से z की वैल्यू निकाल लूं, a minus x minus y यहां पर दूं। वहां भी किया था मैंने क्वेश्चन जो है पहली एक्सरसाइज में भी एग्जाम्पल थी कि हम उसे दो वेरिएबल में भी चेंज कर सकते हैं। यहां पर आ गया और यहां रख दिया a minus x minus y की पावर कितनी, p। अब तुम्हारे सामने बस ये क्वेश्चन है, दो वेरिएबल्स का है, कितने वेरिएबल का, दो वेरिएबल का। तो पहला चैप्टर है Maxima Minima का, तो उससे करो इसको। क्या करते हैं बताइए, पहले इसका u का करेंगे एक बार x के, याद है तुम्हें, हाँ, एक बार y के, एक बार z के, फिर जीरो रखेंगे, पॉइंट ढूंढेंगे। पॉइंट तो हम ढूंढ चुके हैं पहले ही, पॉइंट ढूंढने की जरूरत थोड़ी है अब। अब तो तुम्हें क्या निकालना, r निकालना, s निकालना और t निकालना। लेकिन मैंने तुम्हें एक बात बताई थी, तीन वेरिएबल बताई है ये बात, कि अगर क्वेश्चन बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो ना, तो उसमें केवल दो बार कर लग रहा हो u का x के। इसे वैसे तो r से दिखाते हैं और तीन वेरिएबल का क्वेश्चन कर रहे हो तो इसे कैपिटल A से दिखाते हैं, तो इसे निकाल लग रहा हो। अगर ये नेगेटिव आया तो समझ जाओ फंक्शन मैक्सिमम जाएगी, और यदि ये हाँ पॉजिटिव आया तो फंक्शन मिनिमम जाएगी। तो केवल इससे काम चल जाता है हमारा। लेकिन बहुत जो कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम होती है और जो कम जैसे आराम से जिसमें निकल सकता है आर एस टी, तो उन्हें निकाल लेना चाहिए पूरे को। फिलहाल मैं यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर यही करूंगा, जितने भी क्वेश्चन हमारे कंडीशन वाले हैं ये लैग्रांज जैसा स्टेशनरी पॉइंट बनाया जाता है और फिर इन्हें दो वेरिएबल में कन्वर्ट करके फिर हमारा जो दो वेरिएबल का चैप्टर है उसके अनुसार इन्हें सोल्व कर लिया जाता है। चलिए करें। देखिए यहाँ पर सिंपल ऐसे डिफरेंशिएट करोगे तो थोड़ा महंगा पड़ेगा, अगर तुम इसका लॉग ले लोगे तो लॉग लेकर डिफरेंशिएट करना आसान पड़ेगा क्योंकि पावर नीचे उतर जाएंगी, वरना तुम ऐसे करोगे तो यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड का रूल लगाना पड़ेगा तुम्हें। अगर लॉग ले करोगे तो आसान पड़ जाएगा। तो मैं टेकिंग लॉग ले कर रहा हूं यहाँ पर, टेकिंग लॉग, बताइए इधर क्या आएगा, बहुत बढ़िया, इधर m log x plus n log y plus p log a minus x minus y, बस ये आ गया। अब इसे डिफरेंशिएट करो, करो डिफरेंशिएट, पहले करो x के रिस्पेक्ट में, x ही करना बस तुम्हें और कुछ नहीं करना। मैं लिख देता हूं डिफरेंशिएट करना है विद रेस्पेक्ट टू x के, करो वन अपॉन यू आएगा, डेल यू डेल एक्स आएगा, equal to m upon x आएगा, ये सब जीरो। यहां बताओ p अपॉन आ जाएगा a minus x minus y और इसका हो जाएगा माइनस वन, ये लिख दिया। यहां तक समझ में आ गया तुम्हें? तुमने दोबारा करना है अब इसका, किस दोबारा करिए अब इसका, देखिए दोबारा डिफरेंशिएट करेंगे तो फर्स्ट सेकंड से करना, फर्स्ट ये रहा, सेकंड ये रहा, फर्स्ट ये रहा, इसका करोगे दोबारा तो लिखा जाएगा del square u del x square. अब करोगे तुम फर्स्ट का वन अपॉन यू का, यू को ले जाओ ऊपर, यू की पावर माइनस वन का, तो माइनस के वन अपॉन यू स्क्वायर, लेकिन लिखना पड़ेगा पीछे डेल यू डेल एक्स, और एक डेल यू डेल एक्स पहले से ही है यहाँ पर, ये लिख दिया।
सही है। अब यहाँ करो माइनस के एम अपॉन एक्स स्क्वायर, यहाँ करो ऊपर ले जाके जाओगे तो पावर आ जाएगी माइनस की वन, माइनस बाहर जाएगा तो प्लस कर देगा, a minus x minus y की पावर हो जाएगी दो, लेकिन अंदर वाले का तो करोगे तो फिर माइनस आ जाएगा, शायद यही आएगा। देखो अब हमें पता है डेल यू डेल एक्स की वैल्यू हंड्रेड परसेंट क्या रही होगी, जीरो रही होगी, क्योंकि जब तुम इसे मैक्सिमम Minima चेक कर रहे होगे तो डेल यू डेल एक्स जीरो रहा होगा। ये हमारी नेसेसरी कंडीशन होती है मैक्सिमम Minima के लिए। तो इसका मतलब ये टर्म हमारी जीरो बैठ जाएगी। तो one upon u del square u del x square, यहाँ पर आ गया जीरो इक्वल टू बैठ गया ये m upon x square minus के p upon a minus x minus y का स्क्वायर। अब यहाँ पर तुम्हें यहाँ से del square u del x square की वैल्यू मिल गई माइनस के you into में m upon x square plus के p upon a minus x minus y का स्क्वायर। अब तुम्हें वो स्टेशनरी पॉइंट भरना और इसको चेक करना है कि ये पॉजिटिव आया या नेगेटिव आया। तो तुम्हें इसकी वैल्यू निकालनी है कहां पर, स्टेशनरी पॉइंट पर, जो तुम्हारा स्टेशनरी पॉइंट है। एक्स की वैल्यू कितनी थी, ए एम अपॉन थी m plus n plus p, फिर बी नहीं ए ही था, a n upon m plus n plus p, और फिर ऐसा ही था a p upon m plus n plus p. ठीक है, इसमें भर के देखना, लेकिन मैं भर के नहीं देखूंगा, मैं तो डायरेक्ट कह दूंगा, क्योंकि तुम यहाँ पे एक्स का स्क्वायर रहा तो एक्स की वैल्यू भरोगे भी तो ये तो पॉजिटिव रहना भाई, ये पॉइंट भर के तो चेक करना तो मैं पॉजिटिव या नेगेटिव है। अब तुम एक्स वाई की वैल्यू यहां भरोगे लेकिन स्क्वायर चढ़ रहा, अंदर नेगेटिव भी आ गया तो स्क्वायर है, पॉजिटिव रहेगा, क्या दिक्कत है। तो इसका मतलब है टोटल वैल्यू कैसी है, हाँ अंदर वाला ब्रैकेट तो पॉजिटिव, पॉजिटिव है लेकिन बाहर लगा हुआ नेगेटिव, तो ये वैल्यू कैसी आ गई, नेगेटिव आ गई। तो नेगेटिव आने पर ऐसा क्या चला पता हमारा, इसका मतलब u is maximum, ये रहा मैक्सिमम, सही है। तो एक तरह से हमने ये आर निकाला, आर केवल बस आर निकाल के क्वेश्चन कर दिया, आगे नहीं करा हमने। अब उसके बाद आता है कि ठीक है मैक्सिमम तो मैं चल गया पता, अब मैक्सिमम वैल्यू तो बताओ कितनी आई। तो मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालेंगे, u बराबर था मेरे ख्याल से x की पावर m, y की पावर n और z की पावर p था, ठीक है। लेकिन हमने इसमें z की वैल्यू ये रख ली थी, कितनी रख ली थी, one a minus x minus y की पावर कितनी p। बस इसमें अब जो पॉइंट दिया हुआ उस पर भर दो, एट स्टेशनरी पॉइंट भर दो। बताओ u की वैल्यू कितनी बैठेगी, x की वैल्यू क्या थी, a m upon m plus n plus p पूरे की पावर m, y की value a n upon m plus n plus p की पावर n, अब ब्रैकेट में a minus a m upon m plus n plus p minus a p a n upon m plus n plus p पूरे की पावर p। अब यहाँ पे अपने आप थोड़ा बहुत एलसीएम लेकर सही कर लोगे सर, बता सकते हो इसमें क्या आएगा यहाँ पर ब्रैकेट में पीछे वाले के साथ में।
ये बैठेगा ए एम की पावर एम, यहाँ बैठेगा ए एन की पावर एन, और नीचे बैठ जाएगा m plus N plus P की पावर, यहाँ बैठ जाएगी एम प्लस एन और बाकी आएगी इसमें से m plus N plus P. बताओ इसकी मल्टीप्लाई इसमें A M plus A N plus A P minus A M minus A N पूरे की पावर पी, ए एम से एम गया, ए एन से एम गया, कुल मिलाकर ए एम की पावर एम, ए एन की पावर एन और ए पी की पावर पी, अपॉन में कितना बच गया m plus N plus P की power M plus N plus P, ये आ गया। या ऐसे भी सकते हो, कुल मिलाकर ए की पावर बताओ कितनी बैठी सारे में से, हाँ ए की पावर बैठी m plus N plus P और बाकी आया एम की पावर एन, एन की पावर एन और पी की पावर पी, अपॉन में m plus N plus P की power m plus N plus P. Answer check करो, ये आई इसकी मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू। देखो बच्चों बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। डिवाइड ए नंबर ए, एक नंबर दे दिया गया ए, उसे तुम्हें तीन पार्टों में तोड़ना है, into two part three parts, लेकिन शर्त, शर्त क्या है कि इस तरह तोड़ना उन तीनों पार्टों की जो मल्टीप्लाई है प्रोडक्ट वो मैक्सिमम आए। वैसे मैं बोलता हूं तुमसे, कोई तुमसे कहना कि दस, दस एक नंबर है, इसे तीन नंबरों की गुणा में तोड़ो, मतलब तीन नंबर तीन पार्टों में तोड़ो, उनका सम तो तीन आ जाए, वो दस आ जाए, तोड़ो दो प्लस तीन कर लो, कितना आ जाएगा प्लस पांच, तोड़ दे तीन पार्टों में, और तोड़ियो one plus nine plus zero, और तोड़ियो six plus two plus one. कितनी तरीके से तोड़ सकते हो, बहुत तरीके से तोड़ सकते हो, लेकिन इनकी देखिए प्रोडक्ट करना, इसकी इसकी प्रोडक्ट कितनी आएगी, दो तीन छह, छह पंजे तीस, तो यहां तो प्रोडक्ट तीस बैठेगी, इसमें करना जीरो आ जाएगी क्योंकि एक जीरो भी तो है, इनकी करना छह दूनी बारह, बारह बैठेगी यहां पर। तो वो कह रहा है वो बताओ जिससे कि गुणा सबसे ज्यादा आ रही हो, वो कौन सा अच्छा है। तो जैसे इसके हिसाब से फिलहाल एग्जाम्पल के हिसाब से तो ये वाला सही है, तो वो ऐसे ही कह रहा है एक कोई नंबर है उसको तुम्हें थ्री पार्टों में तोड़ना है, लेकिन शर्त क्या है कि उन तीनों पार्टों की यदि प्रोडक्ट की जाए तो वो मैक्सिमम होना चाहिए। ठीक है, तो एक मिनट इधर ध्यान देना, हम इसका सोल्यूशन कर रहे हैं। सपोज करो ए को हमने तोड़ा तीन पार्टों में, जिसका एक पार्ट एक्स है, दूसरा पार्ट वाई है, तीसरा पार्ट जेड है। शर्त क्या लगाऊं, किस तरह तोड़ना, सच दैट इस तरह तोड़ना है कि इन तीनों की गुणा क्या हो जाए, हाँ मैक्सिमम, ये मैक्सिमम हो जाए। ये क्वेश्चन हमारा। तो एक मिनट के लिए हम क्या करेंगे, जिसे किसको मैक्सिमम दिखाना, इसको, तो इसा मान लेंगे यू कितना एक्स वाई जेड, और साथ में हमारी शर्त क्या हो गई, शर्त ये हो गई कि इन तीनों का सम कितना होना चाहिए, ए होना चाहिए। अरे क्वेश्चन समझाने वाली बात बता रहा हूं, क्वेश्चन को जमाए कैसा है। फिर सुनो, उसने कहा एक नंबर है ए, उसको तीन पार्टों में तोड़िए और इस तरह तोड़िए कि तीनों पार्टों की गुणा मैक्सिमम हो जाए।
तो इसको तो वो मैक्सिमम चाह रहा है, तो हम इसे हटा के क्या बना लें, यू बना लें। तो हम यू को चाहेंगे मैक्सिमम बनाना, साथ में शर्त तो क्या होगी कि एक्स वाई जेड का सम ए आना चाहिए। तो क्वेश्चन तैयार हो गया। अब भी समझ में नहीं आया तुम्हें। तो ए के तीन पार्ट हमने ले लिए हैं, एक्स वाई और जेड, उनकी प्रोडक्ट मैक्सिमम होनी चाहिए। तो इसका मतलब इसको मैक्सिमम करना चाह रहे हैं हम, तो इसको यू मान लें और साथ में कंडीशन ये बन गई, क्वेश्चन तैयार हो गया। बस अब तुम्हें पता है lagrange's method लगाना, तो पहले लैग्रांजे फंक्शन बनाओ। लैग्रांजे फंक्शन बताओ कैसे बनेगी, बताया तुम्हें एज, हाँ एफ बराबर पहले यू वाली डाल लो, कितनी एक्स वाई जेड, अब प्लस लैम्बडा और इनटू में condition x plus y plus z minus के ए, बस del f over del x करो जल्दी जल्दी। हम्म, यहाँ आ जाएगा वाई जेड, यहाँ आ जाएगा लैम्बडा बराबर जीरो लिख दूं साथ साथ में ही, शॉर्ट में कर रहा हूं बस मैं। दूसरा बताओ डेल एफ डेल वाई निकालो, del f over del y, यहाँ आ जाएगा एक्स जेड प्लस के लैम्बडा इक्वल टू जीरो। तीसरी बनाओ del f over del z, बोलो कितना आएगा एक्स वाई अब प्लस के लैम्बडा इक्वल टू जीरो। अब तुम्हें बस इन तीन इक्वेशनों को सोल्व करना है, सोल्व करके किसी भी तरीके से यहाँ से एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है। बस lagrange's method इतना काम करता है, सही है। तो एक काम कर लो ना, यहाँ से लैम्बडा ही निकाल लो, चलो लैम्बडा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस के वाई जेड नहीं जाएगी, इससे लैम्बडा की वैल्यू कितनी जाएगी, माइनस के एक्स जेड आ जाएगी, इससे लैम्बडा की वैल्यू कितनी जाएगी, माइनस के एक्स वाई, तीनों को बराबर ही रख लो तो क्या आ जाएगा बताओ, माइनस के वाई जेड बराबर आ गया माइनस के एक्स जेड इक्वल टू कितना आ गया, माइनस के एक्स वाई, ये आ गया। अब यहां से सोल्व क्या कर सकते हो बताओ, क्या संबंध हो सकता है, पूरे में ऊपर नीचे इसमें एक्स से कर लें, माइनस तो कट ही जाएगा, एक्स से कर लें तो x y z upon x आ जाएगा, इसमें वाई से कर लें तो एक्स वाई जेड अपॉन कितना आ जाएगा, वाई आ जाएगा, इसमें एक्स वाई जेड से कर लूं तो, तो यहाँ एक्स वाई जेड अपॉन क्या जाएगा, जेड आ जाएगा, ऊपर कट गया तो इसका मतलब one upon x equal to one upon y equal to one upon z, कहने का मतलब एक्स बराबर वाई बराबर जेड हो गया। इन्हें समझ में नहीं आया तो कम से कम ये तो चल गया पता कि एक्स वाई जेड कैसे हैं, बराबर हैं। अब ठा के ये वैल्यू किसी में भर लो तो तुम्हें एक्स निकल जाएगा, वाई निकल जाएगा। अब भी समझ में नहीं आया, ठीक। अगर तुम ऐसा नहीं कर सकते तो मैं तुम्हें दूसरा तरीका बताया था, ए यहां से हटा दो एक मिनट को, एक इन्हें सोल्व करना, कैसे भी सोल्व कर लो। मैंने ये क्या तरीका बताया था अभी तुम सब थोड़ी देर पहले, इसमें एक्स से करो, इसमें वाई से करो, इसमें जेड से करो, तो, तो ये तो बन जाएगा तुम्हारा यू, और यहाँ लैम्बडा कौन कॉमन लेने में वो कंडीशन बन जाएगी, नहीं बन जाएगी, उससे कर लो। वरना मैंने तुम्हें अभी बता दिया कि ऐसे निकाल लो, जैसे तुमने ये बताया, यहां से एक्स वाई जेड आ गए। अब क्या करें, एक्स की वैल्यू अलग निकालने के लिए तो कंडीशन भर दो ना यहाँ पर, यहाँ पर एक्स की जगह एक्स ही रहने दो, वाई की जगह एक्स, यहाँ पर भी एक्स, थ्री एक्स हो गया तो three x equal to a, तो एक्स की वैल्यू कितने आ गई, ए बाई थ्री, तो वाई की भी ए बाई थ्री, जेड की भी ए बाई थ्री, पॉइंट बन गया।
कैसे ही बना लो, कहीं से बना लो, कोई दिक्कत नहीं है। अब इन्हें पुट कर देना किसमें, सेकंड में। जब तुम सेकंड कंडीशन में पुट करोगे तो x plus x plus x बराबर कितना जाएगा a, तो यहाँ से x की वैल्यू हो जाएगी a बाई थ्री, तो y भी इतना ही हुआ होगा, z भी इतना ही हुआ होगा, तो स्टेशनरी पॉइंट तैयार हो गया। तो कितना आ गया a by three, a by three और a बाई थ्री। बाकी बस लैग्रांज इतने काम करेगा कुछ नहीं, बस स्टेशनरी पॉइंट बताएगा वो, ये आ गया। बाकी तो क्वेश्चन अब तुम्हें अपने हिसाब से करना है। सोचो यहाँ पर जो फंक्शन है u तीन वेरिएबल की, और तुम दो वेरिएबल में कन्वर्ट करना चाहते हो तो कंडीशन का फायदा उठा लो ना, तो z की वैल्यू यहाँ से निकाल के भर लो, तो दो वेरिएबल में आ जाएगी। और उससे पहला चैप्टर तुमने दो वेरिएबल खूब अच्छी तरह से कर रखा ही है। देखिए u बराबर क्या है, x y z। देखिए ये तो lagrange's method लगाया स्टेशनरी पॉइंट ढूँढने में, निकल गया स्टेशनरी पॉइंट। अब स्टेशनरी पॉइंट की हम नेचर चेक कर रहे हैं। नेचर का मतलब कि उस पर फंक्शन मैक्सिमम है या मिनिमम है, तो लिख देता हूं मैं। अब चेक कर रहे हैं हम नेचर ऑफ किसके, स्टेशनरी पॉइंट के। तो उसके लिए मैं फिर दोबारा से क्वेश्चन को सजा रहा हूं। U बराबर इतना था और कंडीशन थी साथ में ये। मैं क्वेश्चन को करना चाहता हूं दो वेरिएबल से सोल्व, तो मैं इस पूरी फंक्शन को केवल किसमें चेंज कर लूं, हाँ, तो u बराबर आ जाएगा x y z की जगह a माइनस एक्स माइनस के y, ये आ गया। अब याद करो तुमने जब पहला चैप्टर किया था Maxima Minima का, तो इसमें क्वेश्चन शायद वो थर्ड है या फोर्थ है, देख लेना, एक्स वाई बराबर इतना लिखा हुआ, उसी एक्स वाई का क्वेश्चन है ये, ठीक। लेकिन हम क्या करेंगे यहाँ पर, अगर लॉग ले लें तो आसान पड़ जाएगा डिफरेंशिएट करना, ऐसे ही कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, लॉग ले कर लीजिए, वो मर्जी है तुम्हारी, करो लॉग ले लो। तो लॉग u इक्वल टू क्या जाएगा, लॉग x प्लस के लॉग y प्लस के log a minus x minus y। Differentiate करो, डिफरेंशिएट करोगे तो यहाँ पर वन अपॉन यू आ जाएगा, डेल यू डेल एक्स आ जाएगा equal to one upon x, इसका जीरो माइनस के one upon a minus x minus y. एक बार कर दो जल्दी जल्दी, यहाँ करोगे तो one upon u del square u over del x square minus के वन अपॉन यू स्क्वायर और डेल यू को एक्स स्क्वायर लिख दो, चलो जी इसका आ जाएगा माइनस के वन अपॉन एक्स स्क्वायर, इसका करो प्लस हो जाएगा, फिर माइनस ही आ जाएगा, a minus x minus y का स्क्वायर बन जाएगा। ये तो आ गया बस जी। हम जानते हैं डेल यू डेल एक्स की वैल्यू जीरो रही होगी। देखिए जितने भी तुम्हारे Maxima Minima में क्वेश्चन होते हैं तो उनमें जो फर्स्ट डेरिवेटिव होता है, चाहे डेल यू डेल एक्स है डेल यू डेल वाई, वो जीरो ही होता है। जब हमने प्रूफ किया था, कंडीशन बताई थी मैंने, तो डेल यू डेल एक्स की वैल्यू क्या रही होगी, जीरो। ये तो बताइए क्या जाएगा, one upon u del square u over del x square equal to minus के one upon x square minus के one upon a minus x minus y का स्क्वायर। यू को उधर फेंक दीजिए तो del square u del x square की वैल्यू बैठ जाएगी माइनस यू और बाकी ये सारा।
बस अब तुम्हें ये सारी वैल्यू निकालनी है स्टेशनरी पॉइंट पर, जो तुम्हें पॉइंट दिया गया है, और उस पॉइंट को भरने की जरूरत नहीं पड़ती, ये तो वैसे चल जाता है पता, A by three, A by three, A by three. अब ये देखो जहाँ पर तुम्हारा एक्स वाई जेड तुम्हें भरने हैं तो वहाँ पर अपने आप पहले से क्या रहा, स्क्वायर रहा, तो इस पॉइंट को भरने का कोई फायदा नहीं है, तब भी ये वैल्यू सारी सारी नेगेटिव रहेगी। तो लिख दो नेगेटिव, तो ये वैल्यू नेगेटिव आ गई। इसका मतलब क्या होगी, यू हो गई हमारी मैक्सिमम। ठीक है, अब मैक्सिमम वैल्यू पूछने लगे तो जो यू है उसके अंदर भर देना। वैसे तीन पार्ट कितने आगे ए नंबर के बताओ, तीन पार्ट क्या हुए? अरे ए बाई थ्री हुआ, ए बाई थ्री हुआ और ए बाई थ्री हुआ, तभी तो ए बैठेगा, और इनकी प्रोडक्ट सबसे ज्यादा बैठेगी। कितनी बैठेगी? A cube upon twenty seven बैठेगी। ये तो मतलब है। बस जी क्वेश्चन कंप्लीट कर लीजिए। और बच्चों कल करेंगे इसके बाद जो दूसरी वीडियो में।